जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल foji maths academy में। दोस्तों आज का जो वीडियो स्पेशली ये वीडियो है कि ssc gd में जो मैं आपको प्रॉब्लम बताने वाला हूँ मेडिकल के लिए, अगर आप में वो प्रॉब्लम है तो आप तैयारी ना ही करें, ठीक है, क्योंकि आप आपका समय ख़राब होगा, आपका दिन ख़राब होंगे, आपकी तैयारी ख़राब होगी और बाद में जाके जब आप मेडिकल में रह जाओगे तब आपको पता चलेगा कि ये मेरी प्रॉब्लम थी, मैं फालतू की तैयारी की, इसकी बजाय आप दूसरी जॉब की तैयारी करें। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी प्रॉब्लम बताने जा रहा हूँ, अगर वो प्रॉब्लम आप में भी है, अगर वो विकार आप में भी है, अगर वो समस्याएं आपको भी है, उनमें से कुछ ऐसी समस्याएं हैं जिनका समाधान भी मैं बताऊंगा, वो समाधान भी आप कर सकते हो। बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम है जिनकी वजह से बच्चे पहले से ही डिमोटिवेट हो जाते हैं और तैयारी नहीं करते हैं, तो वो भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कौन-कौन सी समस्या अगर आप में है तो आप तैयारी ज़रूर करिए और कौन सी अगर बीमारी है तो आप तैयारी ssc gd की ना ही करें दोस्तों। तो बहुत सारी ये प्रॉब्लम है। सबसे पहले अगर आप तैयारी कर रहे हो दोस्तों, तो मैं कई बार बोल चुका हूँ कि तैयारी करने के लिए अभी नोटिफिकेशन आ जाएगी। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं नोटिफिकेशन के लिए, जल्दी नोटिफिकेशन आ जाएगी, लेकिन आप अपनी तैयारी को ज़ोरों से करिए। और मैं बोल चुका हूँ कि आपके पास में तैयारी करने के लिए मापदंड ज़रूर होना चाहिए। आपको हमेशा सबसे पहले तो आपको सिलेबस पता होना चाहिए, फिर अपने आप को मापते रहना चाहिए आपके जीके में कितने नंबर आ रहे हैं, मैथ में कितने नंबर आ रहे हैं, रीजनिंग में कितने नंबर आ रहे हैं। ये हमेशा आपको एक एक modal paper मिलाने चाहिए। दोस्तों ये modal paper की बुक है, बहुत ही शानदार बुक है और अमेजन से आप परचेज़ कर सकते हो, नीचे लिंक है, बहुत ही शानदार बुक है। मैं खुद भी काफ़ी मतलब इसको पढ़ के देखा हूँ, बहुत ही अच्छी बुक है। अगर आपने परचेज़ नहीं की तो कर लीजिए। इसमें old paper भी दिए हुए हैं और साथ में modal paper भी है, तो उसको आप हर रोज़ करके अपनी जाँच कर सकते हो खुद की। अब दोस्तों बात करें कुछ ऐसी प्रॉब्लम जिनका समाधान नहीं है, अगर उस कंडीशन में आप हैं, बाद में मैं बताऊंगा कि कौन-कौन सी प्रॉब्लम का समाधान भी है, उनको तैयार भी किया जा सकता है। तो पहले मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में, अब एंड तक देखिए। पहले मैं बता रहा हूँ कि ये समस्या अगर आपको है तो आप तैयारी ना करें, ठीक है। ऊपर से शुरू करते हैं, तो सबसे पहले आंखों पर आते हैं। अगर आपकी आईज सिक्स नाइन है तो आप तैयारी नहीं करें, आपकी आईज अगर सिक्स नाइन है। दूसरा, अगर आपकी आंखों में कलर विजन है, अगर आपकी आंखों में कलर विजन है, कलर विजन के लिए फिर और सिक्स नाइन के लिए भी मैं उपाय वो बाद में बताऊंगा जब समाधान इनका हो सकता है उसमें। अभी बता रहा हूँ कि जिनकी आई सिक्स नाइन है या जिनके कलर विजन है उनको मेडिकल पॉइंट हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलना ही मिलना है, ठीक है। इनका समाधान क्या हो सकता है मैं आपको आगे बताऊंगा। तो कलर विजन और अगर आपके कलर विजन और आईज सिक्स नाइन है या आपको दूरदृष्टि या निकट दृष्टि दोष है, ठीक है, तो उस कंडीशन में भी आपको पॉइंट मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। उसके बाद में आ जाइए नीचे, ठीक है, तो नाक में कोई पॉइंट कोई टेंशन नहीं है। कान में अगर आपके कान से, अगर आपके कान से वो जो बहता है ना कईयों का कान, वो गंदगी सी निकलती है, अगर वो प्रॉब्लम है तो उसका पॉइंट हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलेगा। अगर आपके कान में वो प्रॉब्लम है या आपके किसी कान से आपको कम सुनाई देता है तो वहाँ पर आपको वॉइस भी कैच करनी रहेगी, ठीक है। तो आपकी वॉइस मशीन से पूरे कान चेक होंगे। अगर आपके कान में कोई भी बीमारी है तो भी आपको पॉइंट उसका मिलेगा ही मिलेगा।
नीचे आ जाइए आपका मुंह में, अगर आपके मुंह में कोई भी अगर आपकी चमड़ी जैसे गली पली है गुटखे खाने वाने की वजह से, तो भी आपको उसका पॉइंट मिलेगा। अगर आपके जैसे दांत कम ज़्यादा उसका कोई टेंशन नहीं है SSC gd के लिए, लेकिन अगर आपकी चमड़ी पूरी गल गई है गुटकों वुटकों की वजह से तो भी आपको पॉइंट मिलेगा। इनके समाधान क्या है वो मैं बाद में दूंगा। फिर और नीचे आ जाइए, गर्दन में आपके कोई पॉइंट नहीं होते, शोल्डर में आपके कोई पॉइंट नहीं। हाँ, नीचे आके अगर कोनी ये आपके टच होती है, पूरी ऐसे टच होती है तो आपको इसका पॉइंट ज़रूर मिलेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। अगर आपकी कोई हड्डी टूटी फूटी है तो उसका पॉइंट मिलेगा। उसके बाद में नीचे आ जाइए, अगर आपके वर्सन अगर उसमें कोई प्रॉब्लम है तो आपको पॉइंट मिलेगा। अगर आपके पाइल्स है तो आपको पॉइंट मिलेगा। अगर आपके बवासीर है तो आपको पॉइंट मिलेगा। ये प्राइवेट पार्ट्स के लिए बता रहा हूँ। होल इज़ नॉट प्रॉपरली ये पॉइंट इसमें नहीं मिलता है, लेकिन अगर आपके लिंग की जो त्वचा है वो अगर ऊपर नहीं हो रही तो उसका भी पॉइंट मिलेगा। और नीचे अगर चाहे घुटने आपके नोकनी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, नोकनी में बहुत ज़्यादा टच हो रही है तो भी आपको पॉइंट मिलेगा, इस बात का विशेष ध्यान रखें। और अगर नीचे जाएँ पैरों में तो फिर उसके बाद में जैसे कईयों की वो नसें बाहर होती है पैर की तो उसका पॉइंट नहीं होता। अब कुछ ऐसे पॉइंट जो नहीं टूटते हैं, जैसे एक तो कलर विजन है, ये पॉइंट बहुत मुश्किल से टूटता है। एक सिक्स नाइन आइज है, ये बहुत मुश्किल से टूटता है। एक अगर आपको कोई भी कैंसर है, ब्लड कैंसर है, या आपको टीबी की बीमारी है, उसके पॉइंट भी मिलते हैं। अगर आपको टीबी है, ब्लड कैंसर है या कैंसर है, या आपके यूरिन में कोई प्रॉब्लम है, यूरिन भी जांच होता है, या अगर आपकी कोई आंत टूटी हुई है, या आपकी बैकबोन में कोई प्रॉब्लम है, या कोई आपकी हड्डी का ऑपरेशन हो रखा है, मैं हड्डी का ऑपरेशन का बता रहा हूँ, वो भी मतलब पूरी क्रैक हो गई, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट है जो नहीं टूटे जाते दोस्तों। अगर आपको इनमें से कोई प्रॉब्लम है, या आपको पोलियो है किसी पैर में या हाथ में, तो उसका पॉइंट भी नहीं टूटा जाता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में आपको SSC gd के बजाय दूसरे सेक्टर की तैयारी कर लेनी चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ कुछ समस्याएं जिनके समाधान हो सकते हैं। जैसे कलर विजन का मैंने पॉइंट बताया, ज़्यादातर लोग यही मानते हैं कलर विजन का पॉइंट नहीं टूटता और बहुत मुश्किल है इसका पॉइंट टूटना, क्योंकि एक जन्मजात बीमारी होती है और बहुत मुश्किल है, मैं भी मानता हूँ। लेकिन अगर कोई बच्चा फिर भी ट्राई करना चाहे तो वो इसकी प्रैक्टिस सेट, जो इसकी प्रैक्टिस सेट बुक आती है, उसको ट्राई कर करके क्या पता उसको मतलब उसको देख के उसका नॉलेज कुछ बढ़ जाए, तो उससे वो ट्राई कर सकता है। सिक्स बाई नाइन आप डॉक्टर से सलाह कर सकते हो कि आपकी आंखें अगर वो सिक्स बाई सिक्स हो सके, या किसी भी ऑपरेशन से या कैसे भी करके अगर सिक्स बाई सिक्स कर सके या कोई दवाई से कर सके तो आप उसकी सलाह मशवरा कर सकते हो। कान के लिए आप कान के लिए ऑपरेशन करा सकते हो, उसमें कोई संदेह नहीं है। आप ऑपरेशन भी करा लोगे कान का तो भी आपको मेडिकली अनफिट नहीं किया जाएगा, यानी कान का आप ऑपरेशन करा के भी कान ठीक कर सकते हो तो भी चलेगा, ठीक है। उसके बाद में नाक का जो डीएनएस का जो पॉइंट होता है वो इसमें पॉइंट नहीं होता, उसका कोई आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आपके दांत कोई एक्स्ट्रा है, कम है, दांतों में गैप है, इसका पॉइंट SSC gd में नहीं होता है, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। आपके दांत बत्तीस है, इकतीस है, तीस है, कोई टेंशन नहीं है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी दोस्तों, ठीक है।
उसके बाद में नीचे जैसे दांत हो गए, अब जो मैंने चमड़ी का बताया था, कईयों की गल ही जाती है, पूरे दांत पूरे गंदे हो जाते हैं। तो जो दांत को जब भी आप मेडिकल कराने जाओ, दांत को मशीन से एक बार अच्छे से साफ करा ले, आपके पूरे के पूरे दांतों से। आजकल मशीन आती है, उससे पूरे के पूरे दांत साफ करवा ले। अगर पूरे गंदे रहे तो आपको पॉइंट दे के बाहर कर दिया जाएगा। तो मशीन आती है आजकल दांत क्लियर करने की, तो उसे आप साफ करवा लें। और आपका मुँह भी खोलने की प्रैक्टिस करें। कईयों का इतना ही एक उंगली या दो उंगली जितना बस इतना ही खुलता है मुँह, गुटके खा खा के खा खा के गंद बिछा रखी है। तो उसको खोलने के लिए ऐसे प्रैक्टिस करते रहे, दिन में दस पंद्रह बार बीस बार जितनी बार करोगे धीरे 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 और वो खुलता है। और उसका ऑपरेशन भी होता है, उसको त्वचा को कट करके भी मुंह को खोला जाता है, तो वैसे भी आप करा सकते हो। और साथ में अगर आप ऐसी कोई चीज़ खाते हो गंदी तो उसको छोड़ भी देना, क्योंकि ये कोई अच्छी स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक चीज़ें हैं। अगर आपको फोर्स के मेंबर बनने जा रहे हो तो आपको बिल्कुल छोड़ देनी चाहिए। उसके नीचे आते हैं दोस्तों, अगर आपके शोल्डर में कोई प्रॉब्लम है तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। जैसे कईयों के शोल्डर इस प्रकार से होते हैं तो वो भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, वो भी तैयार हो जाएगा, उसमें आपको पॉइंट नहीं मिलेगा। अब रही बात इसकी, जैसे यहाँ पर कईयों की कोनी एल्बो टच होती है, तो उसके लिए मैंने बोला था इसके आजकल अगर हल्की फुल्की कईयों की टच हो रही है तो डॉक्टर इनको ऑपरेशन से या इसको जो हड्डी है इसको डेढ़ डिग्री तक दोनों हड्डियों को अंदर की तरफ भी कर देता है, तो उससे फिर ये टच नहीं होता। तो मतलब इसका भी एक समाधान निकाल दिया डॉक्टरों ने, अगर वो भी आपकी प्रॉब्लम है तो दूर हो जाएगी। बाकी और नीचे अगर चलते हैं, जैसे कोई बड़ी बीमारी है उनका तो समाधान नहीं हो सकता, लेकिन फिर अगर हम नीचे चले तो जैसे प्राइवेट पार्ट्स में अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, एक वर्षन के अगर प्रॉब्लम है तो उसके लिए तो उसका समाधान नहीं है। अगर किसी के एक है, किसी के छोटा बड़ा है, तो उस कंडीशन में तो आपको बाहर ही होना पड़ेगा मेडिकली। अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो आप तैयारी ना करें। बाकी जो त्वचा वाले मैंने बात बताई थी, उस कंडीशन में अगर आपकी लिंग की त्वचा जैसे ऊपर नहीं होती है कई बच्चों की, तो उसके लिए वो कट लग जाता है, उसका ऑपरेशन से वो ठीक हो जाती है और मेडिकली फिट भी हो जाते हैं। लेकिन वर्षन वाले में ठीक नहीं होता, क्योंकि कईयों का छोटा है या बड़ा है, कईयों का एक है, तो वो उस कंडीशन में बाहर ही है, ठीक है। पाइल्स भी ठीक हो जाती है और बवासीर का भी ऑपरेशन हो जाता है, वो ठीक हो जाती है। दोस्तों ये दोनों बीमारियां भी ठीक हो जाती है। अब आ जाते हैं नोकनी। नोकनी के लिए मैंने एक्सरसाइज भी बताई है, जो मेरा commando physical tips जो चैनल है, उस अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। उस चैनल पर मैंने बताई है नोकनी के लिए कौन कौन सी एक्सरसाइज है, किस किस प्रकार से आप नोकनी को ठीक कर सकते हैं और कौन कौन से उपाय हैं, तो वो भी मैंने वहाँ पर बताई है। खड़े होने की प्रैक्टिस भी बताई है, उस बात का भी आप विशेष ध्यान रखें। तो दोस्तों ये कुछ मेडिकल समस्या अब आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया कि कौन सी प्रॉब्लम आपको है तो आपको तैयारी नहीं करनी है और कौन सी प्रॉब्लम का समाधान हो सकता है तो आपको तैयारी करनी है। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।